Hanbell R C two series का Screw Compressor, जिसके बारे में हमने पिछली कई वीडियो में देखा हुआ है, तो उसमें जो सेंसर छूट गए थे जो ऑप्शनल होते हैं, ऑप्शनल सेंसर का आपको पता होता है कस्टमर डिमांड पे लगाए जाते हैं, तो पिछले compressor में जो नहीं दिखा पाया था मैं सेंसर, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। सामने आप देख सकते हैं ये ऑयल फिल्टर है, इसके अंदर ऑयल को फिल्टर करने के लिए यहाँ पर एक इंटरनल ऑयल फिल्टर आपको देखने को मिल जाता है। इसी के ऊपर ये जो सेंसर है इसको आप कहेंगे ऑयल प्रेशर डिफरेंशियल स्विच, जो कि पिछले compressor में आपने नहीं देखा था। इसके बैक साइड में भी लगा हुआ है, उसको भी दिखा देता हूँ पहले मैं आपको। तो ये compressor की बैक साइड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पैनल है और इसी के जस्ट नीचे ये ऑयल फिल्टर वाला कनेक्शन है और इसके ऊपर आप देख सकते हैं ये ऑयल लेवल स्विच है। ऑयल का जो लेवल है compressor के अंदर उसको सेंस करने के लिए ये ऑयल लेवल स्विच लगा हुआ है, जिससे कि लेवल सेंस किया जाएगा। और साइड में आप देख सकते हैं साइड ग्लास है लेवल चेक करने के लिए ऑयल का, इससे आप ऑयल का लेवल चेक कर सकते हैं। एक एंगल वाल दे रखा है यहाँ पर ड्रेन करने के लिए ऑयल को। और कुछ पार्ट्स भी हैं जो कि पिछले वीडियो में नहीं देखा था हमने, जैसे कि ये एप्लीकेशन जिसको मैंने कई बार बता दिया है, वैसे तो आपने गेस कर लिया होगा, ये है लिक्विड इंजेक्शन सिस्टम। ये evaporater है, evaporater की जो लाइन है उससे कनेक्ट रहता है लिक्विड इंजेक्शन सिस्टम। और यहाँ पर एक सैनलॉइड वॉल, एक एक्सपेंशन वॉल और ये जाता है सीधे मोटर साइड पे। अब मैंने आपको पहले ही बता रखा था ये दो जगह पे आपको देखने को मिलेगा, एक मोटर साइड पे, यहाँ पर अगर टेम्परेचर एक्सीड होता है तो इसके थ्रू कंट्रोल किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ से जो रेफ्रिजरेंट है वो क्या होती है और जो पूरे सिस्टम में रेफ्रिजरेंट है उसके मुकाबले कम टेम्परेचर की होती है या ठंडी होती है, इसलिए यहाँ पर कॉइल या मोटर के लिए इस कनेक्शन को कनेक्ट किया जाता है। अब दूसरी साइड पे कहाँ कनेक्ट होता है वो मैंने आपको बता रखा है, फिर से मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो चलिए फिर से एक और बार रिवीजन कर लेते हैं कि कौन सा पार्ट क्या है। तो ये वाला जो पार्ट है ये इकोनोमाइज़र के कनेक्शंस के लिए है। ये जो पार्ट है ये compressor के लिक्विड इंजेक्शन सिस्टम के लिए, जो अभी आपने मोटर साइड के लिए देखा वो यहाँ पर कनेक्ट हो सकता है, बट यहाँ पर कनेक्ट नहीं कर रखा है। एक ये कैपिलरी ट्यूब है ऑयल के ऑयल के लिए, और ये कूलेंट ऑयल जो होता है उसके लिए इन और आउट यहाँ पर आप देख सकते हैं कनेक्शन। नीचे की तरफ यहाँ पर भी एक साइड ग्लास देखने को मिलता है आपको। ऊपर की तरफ Loading अनलोडिंग के सैनलॉइड वॉल्स कनेक्ट है और कुछ सेंसर आपको देखने को मिलेंगे जो टेम्परेचर के लिए लगाए गए हैं डिस्चार्ज साइड के। ये ऊपर डिस्चार्ज साइड का स्टॉप वाल और यहाँ पर आपको मिल जाएगा सक्शन साइड का स्टॉप वाल, वो भी इंसुलेशन की वजह से दिख नहीं रहा। ऑयल कूलर के कनेक्शंस दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर ये वाला पार्ट कंप्रेशन चैम्बर का है और ये ऑयल कूलर इन और आउट आपको दो देखने को मिलते हैं ये पाइप। और ये बहुत पुराना सिस्टम है इसलिए बहुत गंदा और है, बट यहाँ पर हमको सीखने को मिल रहा है इसलिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो ये जो लाइन है यहाँ से जा रही है, दो लाइन आपको देखने को मिल रही है ये, और ये compressor से कनेक्ट है और ये आगे जाके दोनों लाइन कनेक्ट होती है ये कुछ इस तरीके के कॉइल के साथ। ये कॉइल है पूरी और पीछे इसके फ़ैन लगा हुआ है। बैक साइड से अगर दिखाऊं, अगर दिख रहा हो आपको, दो सेकंड रुकना।
ये। और कुछ इस तरीके का ये कॉइल लगा हुआ है जिसमें ये ऑयल ठंडा होता है। इस compressor के साथ भी कनेक्शन है, ये दो पोर्ट के।